हेलो बच्चों, मेरा नाम Gaurav Malik है, मैं केंद्रीय विद्यालय में टीचर हूं और आज हम करेंगे NCERT class 5 English Marigold unit 4 my elder brother के Questionanswers और बुक वर्क। बच्चों, क्वेश्चन आंसर करने से पहले आप चैप्टर का Explanation देख सकते हैं, उसका लिंक मैंने video के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। साथ ही जिन बच्चों ने channel को subscribe नहीं किया है वो channel को subscribe कर ले ताकि आने वाले वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। Reading is fun. First question, what are the things that Munna like to do? यानी कि मुन्ना को कौन सी चीजें करना पसंद था? The answer is Munna like to play marbles, fly kites, play volleyball and kabaddi, drawing pictures of animals and birds. यानी कि मुन्ना को कंचे खेलना, पतंग उड़ाना, वॉलीबॉल और कबड्डी खेलना और जानवरों और पक्षियों के चित्र बनाना पसंद था। Next question, what did भैया do all day? यानी कि भैया दिन भर क्या करते थे? तो इसमें है भैया रेड बुक्स ऑल डे, भैया दिन भर किताबें पढ़ते थे। Next question, why was Munna not happy with the time table that भैया मेड फॉर हिम? यानी भैया ने उसके लिए जो टाइम टेबल बनाया था मुन्ना के लिए, उससे मुन्ना खुश क्यों नहीं था? तो इसका आंसर है Munna was not happy with the time table that भैया made for him because there was no time to play in the time table. यानी भैया ने उसके लिए जो टाइम टेबल बनाया था उससे मुन्ना इसलिए खुश नहीं था क्योंकि उस टाइम टेबल में खेलने का समय नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how do you think Munna felt when his brother was so strict with him? Why was भैया सो स्ट्रिक्ट विद हिम? यानी आपको क्या लगता है मुन्ना को कैसा लगता होगा जब उसका भाई उसके साथ इतनी सख्ती से पेश आता था या फिर इतना सख्त था, और भैया उसके साथ इतना सख्त क्यों थे? तो इसका आंसर है Munna felt like running away and going back home when his brother was so strict with him. यानी कि मुन्ना को ऐसा लगता है कि वह घर वापस भाग जाए जब भैया उसके साथ इतना स्ट्रिक्ट यानी कि इतना सख्त होते थे। भैया was strict with him because he did not study much. भैया उसके साथ इतना सख्त इसलिए थे क्योंकि वह ज्यादा नहीं पढ़ता था। And instead went outside to play with his friends. और पढ़ने की बजाय क्या करता था, वो बाहर चला जाता था अपने दोस्तों के साथ खेलने के लिए। Next question is, whose character do you like more, Munna's और भैयाज एंड वाई? यानी कि आपको किसका किरदार ज्यादा पसंद है, मुन्ना का या फिर भैया का, और क्यों?
तो इसका आंसर है I like Bhaiya's character more than Munna's because he was dutiful and knew his responsibility towards his younger brother. यानी कि मुझे मुन्ना से ज्यादा भैया का किरदार पसंद है क्योंकि वह कर्तव्य परायण था या फिर अपने कर्तव्य का पालन करने वाला था। ड्यूटीफुल का मतलब है कर्तव्य परायण। एंड न्यू हिज रेस्पॉन्सिबिलिटी, और वह अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी यानी कि अपनी जिम्मेदारी जानता था टुवर्ड्स हिज यंगर ब्रदर, अपने छोटे भाई के प्रति। He also cares about his father's hard earned money, वह अपने पिता की मेहनत की कमाई की भी परवाह किया करता था। या फिर आप दूसरा आंसर लिख सकते हैं कि I like Munna's character the most because he likes to play and enjoy his life. यानी कि मुझे मुन्ना का किरदार ज्यादा पसंद है, क्यों? क्योंकि उसे खेलना और अपनी जिंदगी का लुत्फ उठाना या जिंदगी का आनंद लेना पसंद था। He was affectionate and respectful towards भैया, वह भैया के प्रति उसके अंदर प्रेम था और वह भैया का आदर भी करता था। Let's talk. Do you have a time table at school? यानी कि क्या तुम्हारे स्कूल में कोई टाइम टेबल है? बिल्कुल होता है, हर स्कूल का एक टाइम टेबल होता है। आगे दिया है how many periods are there for the following subjects and activities in one week, यानी कि एक वीक में जो नीचे दिए गए सब्जेक्ट्स है और एक्टिविटीज है उनके कितने कितने पीरियड्स होते हैं। तो यहाँ पर कुछ सब्जेक्ट्स और एक्टिविटीज दी गई है, तो इनके लगभग कितने पीरियड्स होते हैं ये आपको बताना है। जैसे इंग्लिश के वीक में लगभग सिक्स पीरियड्स होते हैं, इतने ही हिंदी और मैथ्स के होते हैं। साइंस और सोशल साइंस फिफ्थ क्लास में साइंस और सोशल स्टडीज नहीं होता है, लेकिन जिन स्कूल्स में होते हैं उनके लगभग सिक्स सिक्स पीरियड्स ही होते हैं। उसके बाद गेम्स, गेम्स में around four periods, art three periods, craft three periods, music four periods, dance two periods और अदर एक्टिविटी में सीसीए एक्टिविटी में होते हैं टू पीरियड्स। नेक्स्ट आपका दिया है now make a time table for yourself including your study time and your play time, यानी कि अपने लिए आपको एक टाइम टेबल बनाना है जिसमें आपको अपना स्टडी टाइम भी रखना है और प्ले टाइम भी रखना है और उसको फॉलो भी करना है। तो यहाँ दिया हुआ है आपका एक सैंपल टाइम टेबल, आप अपनी तरफ से भी अपना टाइम टेबल बना सकते हैं। Creative writing, the format of a letter is given to you. आपको यहाँ पर एक लेटर का फॉर्मेट यानी कि एक लेटर का प्रारूप दिया गया है। Letters to friends and close family are written in the same way as you speak to them, यानी कि जो फ्रेंड्स और क्लोज फैमिली मेंबर्स को लेटर लिखा जाता है वो उसी लैंग्वेज में लिखा जाता है जिस तरह से आप उनसे बात करते हैं, यानी कि उसमें कोई भी फॉर्मेलिटी नहीं की जाती है।
बच्चों यहाँ पर दो तरह के लेटर्स होते हैं, फॉर्मल लेटर्स और इनफॉर्मल लेटर्स। फॉर्मल लेटर्स वो होते हैं जब आप किसी हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन को लेटर लिखते हैं या फिर लेटर टू एडिटर्स, इस तरह के जो लेटर्स होते हैं उनको फॉर्मल लेटर्स बोलते हैं और उसमें फॉर्मल लैंग्वेज यूज की जाती है। जबकि आप फ्रेंड्स और क्लोज फैमिली को जो लेटर्स लिखते हैं वो इनफॉर्मल लेटर्स कहलाते हैं और उसमें कोई भी फॉर्मल लैंग्वेज यूज नहीं की जा सकती है और हम कह सकते हैं उसमें यूज की जाती है इनफॉर्मल लैंग्वेज। बच्चों यहाँ देख सकते हैं ये एक सैंपल लेटर है और इसमें सबसे ऊपर आता है आपका राइटर्स एड्रेस या फिर हम उसको सेंडर्स एड्रेस भी बोलते हैं। उसके बाद आती है डेट, देन ग्रीटिंग या फिर हम उसको सैल्यूटेशन बोलते हैं, और उसके बाद आती है बॉडी ऑफ द लेटर जिसको हम दो तीन पैराग्राफ में डिवाइड करते हैं। और उसमें भी स्टार्टिंग के पैराग्राफ में क्या आएगा, introduction portion, then the main body, then ending, और सबसे लास्ट में आता है क्लोजिंग। तो बच्चों ये लेटर लिखा गया है कृष्णा बॉयज हॉस्टल से, जो कि मॉडल पब्लिक स्कूल का हॉस्टल है कोलकाता में। डेट है टेंथ जुलाई 2000। अब आगे सैल्यूटेशन या फिर ग्रीटिंग दिया गया है माय डियर माँ, यानी कि अपनी माँ को ग्रीट करते हुए माँ को लेटर ये लिखा गया है। This is my first letter after the summer vacations, यानी कि गर्मियों की छुट्टियों के बाद ये मेरा पहला लेटर है। We started our classes the day after we reached the hostel, यानी कि जिस दिन हम हॉस्टल पहुंचे उससे अगले दिन से हमने अपनी क्लासेस शुरू कर दी थी। I have settled in well, यानी कि मैं यहाँ पर अच्छे से सेटल हो गया हूँ। We have a new teacher for clay modelling and pottery, यानी पोट्री और क्ले मॉडलिंग के लिए हमारा एक नया टीचर आया है। क्ले मॉडलिंग होते हैं जब क्ले से हम कोई मॉडल्स बनाते हैं, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, एनिमल्स के मॉडल्स बनाते हैं, that is called clay modelling. और पोट्री का मतलब होता है क्ले से पॉट्स बनाना। तो she tells us how to make fruits and vegetables with clay, यानी कि जो नई टीचर है वो हमें बताती है कि क्ले से कैसे फ्रूट्स और वेजिटेबल्स हमें बनाने हैं। We then paint them. Clay pots यानी क्ले मॉडल्स बनाने के बाद हम क्या करते हैं, हम उनको पेंट करते हैं। दे लुक सो रियल, और वो बिल्कुल असली के दिखाई देते हैं। We have an inter house poetry recitation coming up in August, यानी कि अगस्त में हमारा इंटर हाउस पोएट्री रेसिटेशन यानी कि काव्य पाठ है। I am really excited about it, और मैं उसको लेकर बहुत ही उत्सुक हूं। It is a long poem but we learn we learn it together with our teacher. ये लंबी पोम है लेकिन हमने अपने टीचर के साथ मिलकर इसको याद किया है, एक साथ याद किया है। It is nice to be back in school with my friends and teachers, यानी कि फ्रेंड्स और टीचर्स के साथ स्कूल वापस आकर अच्छा लग रहा है। I remember you and Baba a lot, यानी कि मुझे तुम्हारी और बाबा की बहुत याद आती है। Give my love to grandmother, यानी कि दादी को एंड ग्रैंडफादर, दादा को मेरा प्यार देना।
Do write back soon, और जल्दी ही इस खत का जवाब लिखना। Your loving सन, तुम्हारा प्यारा बेटा, आपका प्यारा बेटा प्रताप। यानी कि इस लेटर को प्रताप ने लिखा है और अपनी माँ को लिखा है, और कहाँ से लिखा है? कृष्णा बॉयज हॉस्टल जो कि कोलकाता में है। चलिए बच्चों, एक बार फिर से हम इनफॉर्मल लेटर का फॉर्मेट देख लेते हैं। इनफॉर्मल लेटर में सबसे पहले सबसे ऊपर लेफ्ट हैंड कॉर्नर पे आता है राइटर्स एड्रेस या फिर senders address, then date, then greeting या फिर सैल्यूटेशन। उसके बाद जो लेटर का मेन कंटेंट है उसको तीन या चार पैराग्राफ में हम डिवाइड करते हैं। स्टार्टिंग में हम उसका इंट्रोडक्शन देते हैं, देन बॉडी, देन उसको लेटर को एंड करते हैं, और सबसे लास्ट में आता है closing. After reading the letter answer the following questions, यानी कि अभी जो आपने लेटर पढ़ा है उसको पढ़ने के बाद इन क्वेश्चंस के आपको आंसर देने हैं। First is who has written the letter, तो ये लेटर किसने लिखा है? ये लेटर लिखा है प्रताप ने। Second is to whom has the letter been written, ये लेटर किसे लिखा गया है? तो ये लिखा गया है टू हिज मदर, यानी कि प्रताप की मां को ये लेटर लिखा गया है। Next is where is the writer of the letter, यानी कि लेटर का जो राइटर है वो कहाँ है? वो है हॉस्टल में। Next is what is the name of his hostel, hostel का नाम पूछा गया है तो हॉस्टल का नाम है Krishna boys hostel. Next is on which date was this letter written, किस डेट में ये लेटर लिखा गया है? तो ये लिखा गया है टेंथ ऑफ जुलाई 2000 में। Next is now write a letter to your friend और relative in another city telling him और her about activities और इवेंट्स इन योर स्कूल, यानी कि अपने स्कूल में होने वाले एक्टिविटी या इवेंट्स को बारे में बताते हुए आपको लेटर लिखना है अपने किसी फ्रेंड या फिर रिलेटिव को जो कि दूसरे शहर में है। Follow the same pattern as the above letter, ऊपर जो लेटर दिया गया है सेम पैटर्न आपको फॉलो करना है, या हम कहें सेम फॉर्मेट में आपको लेटर लिखना है। और फॉर्मेट क्या है? दिस इज द फॉर्मेट, जहां पर शुरू में आता है writer's address, then date, then greeting, then content जिसको इंट्रोडक्शन, बॉडी और एंडिंग में डिवाइड किया गया है, then closing. So let's write the letter. First of all will come writer's address, that is Jawahar Girls Hostel, Modern Public School, Calicut, Kerala. उसके बाद आएगा date, that is seventeenth July 2021, and after that greeting और salutation, dear Radha, then the main letter. It's been 3 months now since I shifted to Kerala, यानी कि मुझे केरला शिफ्ट हुए अब 3 महीने हो चुके हैं। I am very excited to tell you about the recent events in my school. मैं आपको अपने विद्यालय में हाल ही की घटनाओं के बारे में बताते हुए बहुत ही उत्साहित हूँ।
It has been a long time since I updated you about the activities going on in my school. यानी मुझे अपने स्कूल में चल रही गतिविधियों के बारे में तुम्हें अपडेट करते हुए काफी समय हो चुका है, यानी काफी समय से मैंने तुम्हें कोई भी अपडेट नहीं दी है। We recently celebrated Onam in our school, यानी हमने हाल ही में अपने स्कूल में ओनम मनाया है। It was celebrated wonderfully by all the teachers and students in my class. यह मेरी कक्षा में सभी शिक्षकों और छात्रों द्वारा शानदार ढंग से मनाया गया। Everyone in the class prepared 5 to 6 dishes, यानी कक्षा में सभी ने 5 से 6 व्यंजन बनाए। They were spicy but delicious, वे मसालेदार थे लेकिन स्वादिष्ट थे। We then performed Kathakali dance in the auditorium. इसके बाद हमने ऑडिटोरियम यानी कि सभागार में कथकली नृत्य किया। In the end we got gifts from the principal as a token of love, यानी कि अंत में हमें प्रेम के प्रतीक के रूप में प्राचार्य से उपहार मिले। You should definitely visit Kerala soon so we both can enjoy the new culture together, यानी कि आपको जल्द ही केरला जरूर आना चाहिए ताकि हम दोनों एक साथ नई संस्कृति का आनंद ले सके। Looking forward to meet you soon, यानी जल्द ही आपसे मिलने के लिए उत्सुक हूँ। योर लविंग सिस्टर, आपकी प्यारी बहन निधि। तो बच्चों ये था आपके लिए लेटर का फॉर्मेट। आप अपनी तरफ से भी कोई भी लेटर लिख सकते हैं। Next is comprehension. Read the following passage and answer the questions that follows, यानी कि निम्नलिखित गद्यांश को पढ़िए और उसके बाद आने वाले क्वेश्चंस के आंसर दीजिए। तो पैसेज है, Oliver was a 9 year old boy, यानी कि ओलिवर 9 साल का लड़का था। He lived with other homeless boys in an orphanage, वह अन्य बेघर लड़कों के साथ एक अनाथालय में रहता था। ऑर्फनेज का मतलब है अनाथालय। He was pale and thin as were the other boys living there, यानी कि वह वहां रहने वाले अन्य लड़कों की तरह ही पीला और पतला था। This was because they had to work hard but were never given enough to eat. ऐसा इसलिए था क्योंकि उन्हें कड़ी मेहनत करनी पड़ती थी लेकिन उन्हें कभी भी खाने के लिए पर्याप्त नहीं दिया जाता था। The owner of the orphanage, यानी अनाथालय का मालिक मिस्टर बम्बल, कौन था? मिस्टर बम्बल था। वॉज अ क्रूअल मैन, एक क्रूर आदमी था। He ill treated the boys, और वह लड़कों के साथ बुरा व्यवहार किया करता था। The boys were always hungry, यानी कि लड़के हमेशा भूखे रहते थे। It was true, यह सच था, That they were given three meals a day, कि उन्हें दिन में तीन बार भोजन दिया जाता था। But each meal consisted only of a bowl of watery soup, लेकिन प्रत्येक भोजन में केवल एक कटोरी पानी वाला सूप होता था। They were almost starving, वे लगभग भूखे मर रहे थे। ऑलमोस्ट का मतलब है लगभग और स्टार्विंग का मतलब है भूखे मरना। So it was decided by them to ask the master for more soup, यानी कि इसलिए उनके द्वारा मास्टर से और सूप मांगने का निर्णय लिया गया। But who will bell the cat, लेकिन बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा। Finally the task fell to Oliver, और अंत में यह कार्य ओलिवर को दिया गया। When all the boys had assembled in the cold stone hall for their evening meal, यानी कि जब सभी लड़के शाम के भोजन के लिए ठंडे पत्थर के हॉल में इकट्ठा हुए, असेंबल का मतलब है इकट्ठा होना, द सूप वाज सर्व्ड, यानी कि सूप परोसा गया। इट सून डिसअपियर्ड, और यह जल्द ही गायब हो गया, यानी कि सबने खा लिया, खत्म हो गया। The boys whispered to one another and one boy pushed Oliver a little, यानी कि लड़के आपस में फुसफुसाए और एक लड़के ने ओलिवर को थोड़ा धक्का दिया। विस्पर्ड का मतलब है फुसफुसाना और पुश का मतलब है धक्का देना। Oliver making a brave effort stood up, walked up to the master with his bowl and spoon in his hand, यानी कि ओलिवर बहादुरी से खड़ा हुआ, हाथ में कटोरा और चम्मच लेकर मास्टर के पास गया, एंड सेड ट्रेम्बलिंगली, और कांपते हुए कहा, please sir I want some more, यानी कि प्लीज सर, कृपया महोदय मुझे कुछ और चाहिए। Now let us do some question answer from the passage. तो first question is why did Oliver live in the orphanage, यानी ओलिवर अनाथालय में क्यों रहता था। ऑर्फनेज का मतलब है अनाथालय। तो इसका आंसर है Oliver lived in the orphanage because he was homeless, यानी कि ओलिवर अनाथालय में इसलिए रहता था क्योंकि वह बेघर था। होमलेस का मतलब होता है बेघर। Second is who was Mister Bumble, यानी मिस्टर बम्बल कौन थे। Mister Bumble was the owner of the orphanage, यानी कि मिस्टर बम्बल उस अनाथालय के ओनर थे, उस अनाथालय के मालिक थे। Third is what meals were the boys given, यानी कि लड़कों को क्या खाना दिया गया। तो इसका आंसर है the boys were given only a bowl of watery soup, यानी कि लड़कों को केवल एक कटोरी पानी वाला सूप दिया गया। फोर्थ क्वेश्चन है what did Oliver say to Mister Bumble, यानी कि ओलिवर ने मिस्टर बम्बल से क्या कहा। तो Oliver requested Mister Bumble to give him more soup, यानी कि ओलिवर ने मिस्टर बम्बल से अनुरोध किया कि उसे और सूप दिया जाए।
Next question is the boys were given three meals a day, then why were they always hungry? यानी कि जो लड़के थे उन्हें दिन में तीन बार खाना दिया जाता था, फिर भी वे हमेशा भूखे क्यों रहते थे? आपके पास तीन ऑप्शंस दिए गए हैं। Because the soup they were given was never enough, यानी कि जो उन्हें सूप दिया जाता था वो पर्याप्त नहीं होता था, यानी कि कम होता था। सेकंड ऑप्शन है because they worked very hard all day long, वे दिन में कड़ी मेहनत करते थे। थर्ड है because the older boys drank up their soup, यानी कि जो बड़े बच्चे होते थे, बड़े लड़के होते थे, वो उनके सूप को पी जाते थे। तो इसका फर्स्ट आंसर सही है, because the soup they were given was never enough. Next question is find the words from the passage that means the same as, यानी कि आपको पैसेज से वर्ड्स छांटने हैं जिसके सेम मीनिंग हो। तो फर्स्ट दिया है वेरी हंग्री, यानी कि बहुत भूखा, तो इसका क्या होगा? इसका होगा स्टार्विंग, ये पैराग्राफ टू में है। नेक्स्ट is to vanish, यानी कि गायब हो जाना, ये पैरा थ्री में है और इसका होगा disappeared. Next question is all the boys assembled in the cold stone hall, यानी कि जो सारे जो लड़के हैं वो ठंडे स्टोन यानी पत्थर के हॉल में इकट्ठा हुए। Here the word assembled means, यहाँ पर असेंबल्ड का क्या मीनिंग है? तो असेंबल्ड का मीनिंग है कलेक्टेड, यानी इकट्ठा होना। Next is from the word assembled remove the last two letters, यानी कि लास्ट टू लेटर्स हमें असेंबल्ड वर्ड से रिमूव करने हैं, यानी क्या रिमूव करेंगे हम? ईडी रिमूव करेंगे। Add one letter to make a word which means a time at the school when the whole school gathers, यानी कि हमें एक लेटर जोड़ना है और उससे ऐसा वर्ड बनाना है जिसका मीनिंग क्या हो, ऐसा समय जब पूरा स्कूल इकट्ठा होता है। तो पूरा स्कूल कब इकट्ठा होता है? असेंबली के लिए इकट्ठा होता है। तो next is give a suitable title to the passage, यानी कि जो पैसेज है उसको एक सूटेबल टाइटल देना है। तो इसमें आप अपनी मर्जी से कोई भी टाइटल दे सकते हैं। तो मैंने टाइटल दिया है the orphan boy. Let's write. To learn means to understand और टू गेन नॉलेज, यानी कि लर्न करने का मतलब क्या है? टू अंडरस्टैंड यानी कि समझना या फिर ज्ञान अर्जन करना, यानी कि टू गेन नॉलेज। आगे दिया है to teach means to show how और टू एक्सप्लेन, यानी कि टीच करने का मतलब क्या है? किसी को यह बताना है कोई चीज कैसे होती है या फिर उसको एक्सप्लेन करना यानी कि समझाना। Complete the following sentences using the correct form of teach और लर्न, यानी कि यहां पर आपको दो वर्ब दिए गए हैं, टीच और लर्न, और इनकी करेक्ट फॉर्म यूज करके आपको सेंटेंसेस को पूरा करना है। तो यहां आप देख सकते हैं लर्न और टीच की कुछ फॉर्म्स आपको दी गई है। तो पहला इसमें है will you dash me chess, तो इसमें क्या आएगा? इसमें आएगा will you teach me chess, क्योंकि विल के साथ क्या आता है, हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है और कोई फॉर्म नहीं आती है। तो सेकंड है mister Sharma dash class eight, तो इसमें आएगा मिस्टर शर्मा टीच। तो यहां पर हम क्या करेंगे, टीच में हम ई एस जोड़ेंगे, क्योंकि किसी भी वर्ब में ई एस जोड़ने से वो सिंगुलर हो जाता है। तो मिस्टर शर्मा सिंगुलर सब्जेक्ट है तो वो सिंगुलर वर्ब ही लेगा।
Third is the students have dash about road safety, तो इसमें आएगा लर्न, क्योंकि हैव के साथ आती है वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो यहाँ पे आप ध्यान रखेंगे हैज, हैव और हैड, इनके साथ हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। Next is my sister has, तो इसमें भी पहले की तरह सेम है, has taught me how to ride a horse, यहाँ पे भी हैज के साथ क्या आएगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। Next is I have dash some of the customs of India, तो यहाँ पर हैव आया है तो हैव के साथ लगेगी वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो यहाँ आएगा I have learned. Next है I dash how to cycle when I was just 4 years old, यानी कि जब मैं 4 साल का था तभी मैंने साइकिल चलाना सीख लिया था। तो यहाँ पर पास्ट टाइम की बात हुई है, तो पास्ट टाइम में हम लगाते हैं वर्ब की सेकंड फॉर्म, तो आएगा I learned. Next is choose the correct word and complete the paragraph. इसमें आपको करेक्ट वर्ड चूज करना है ब्रैकेट से और पैराग्राफ को कंप्लीट करना है। All the class 5 students of our school dash gathering, तो इसमें आएगा वर, क्योंकि प्लूरल है और पास्ट में है। Were gathering in front of the principal's office, they again plural were going for the inter school race, the bus dash again past tense, तो क्या आएगा arrived, and they left again past tense for the stadium, the runners were taken again past tense to the starting point, the runners took their positions again past tense. Sir इसमें आएगा blew again past tense the whistle, one student of our school इसमें again past tense ran fast and came first again past tense, everyone did again past tense their best and our school again past tense won the trophy, everyone felt again past tense joyous. तो आप यहां पर देख सकते हैं कोई भी पैराग्राफ लिखा जाता है तो हम किस में लिखते हैं, पास्ट का कोई भी एक्शन हो, कोई भी स्टोरी हो, तो हम उसमें लिखते हैं पास्ट टेंस में। Next is read the following sentences. यहां पर कुछ सेंटेंस दिए गए हैं, आप उसको रीड करिए। पहला है भैया has been studying in the same class for 2 years. भैया एक ही क्लास में 2 साल से पढ़ रहा है। तो जो फोर वर्ड आएगा, फोर आएगा for a period of time, यानी कि एक ड्यूरेशन के लिए, एक टाइम ड्यूरेशन के लिए हम वर्ड यूज करेंगे फोर। जैसे कि फॉर 2 इयर्स 2 साल से, फॉर 5 इयर्स 5 साल से, फॉर 8 इयर्स, फॉर 10 इयर्स, इस तरह से फोर आएगा। आगे दिया है Munna was flying kites since morning. Munna जो है सुबह से जो है पतंग उड़ा रहा है। तो from a time in the past till the present, तो उसके लिए यूज करते हैं सिंस, यानी कि किसी समय से अब तक, यानी कि सिंस मॉर्निंग यानी कि सुबह से, सिंस बर्थ यानी कि बचपन से, बच-, जब से जन्म हुआ है तब से, सिंस लास्ट नाइट पहली रात से, सिंस मॉर्निंग यानी कि सुबह से, सिंस जनवरी यानी कि जनवरी से, तो उसमें यूज होगा सिंस।
तो हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि जब कोई पीरियड ऑफ टाइम यानी कि टाइम ड्यूरेशन दिया हो तो हम फॉर यूज करते हैं, और किसी पॉइंट टाइम से अब तक की बात हो तो हम सिंस यूज करते हैं। तो बहुत इजी है, आप करिए इसको। Fill in the blanks using for और सिंस। तो पहला है I have lived in this house dash I was a baby. तो इसमें आएगा since I was a baby, यानी कि जब से मैं छोटा था तब से मैं इस घर में रह रहा हूं। तो यहां पर क्या आया है, यहाँ पे एक पॉइंट टाइम से अब तक की बात हुई है तो सिंस आएगा। नेक्स्ट है this big jar has been in our family dash many years, यानी कि कई सालों से है। तो यहाँ पे क्या आया है, यहाँ पर पीरियड ऑफ टाइम की बात हुई है तो इसमें आएगा for. Next is the old banyan tree in the village has been there dash the last 200 years. तो इसमें आएगा फोर, क्योंकि 200 सालों से है, क्योंकि इसमें क्या यूज हुआ है, पीरियड ऑफ टाइम दिया गया है। नेक्स्ट है nobody has seen him dash yesterday, यानी कि इसमें क्या दिया गया है, कल से, यानी कि आपको एक पॉइंट टाइम से अब तक की बात हुई है तो इसमें आएगा सिंस। यदि आपको इस चैप्टर में कोई भी डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। साथ ही ये वीडियो कैसी लगी ये भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चों को इस वीडियो का लाभ मिल सके। साथ ही बच्चों, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे।